कॉंग्रेस का जो कार्य करता होता है न जो यहां पर आज हजारों खड़े हुए हैं अच्छा सबसे पहले जंगल में आपको शेर अकेला मिलता है है ना अकेला मिलता है कॉंग्रेस पार्टी में आपको शेर एक साथ घूंगतु है मिलेंगे और जो कॉंग्रेस का कार्य करता है उसकी मैं आपको नेचर समझाना चाहता हूँ वो नफरत को नफरत से नहीं काटता है वो नफरत को महपत से काटता है उसके दिल में महपत है भाईचारा है इस्जत और रिस्पेक्ट है और उसको आप कितना भी मारो कितने भी गाली दो कितना भी धमका हो वो नफरत को महपत से जवाब देता है हमने यात्रा की कन्या कुमारी से कश्मीर तक और जहां भी बीजेओपी वालों ने नफरत का बाजार कोला वहां कॉंग्रेस पार्टी ने महपत की दुकान कोली पूरे देश में ये ये हमारा तरीका है हम महपत की बात करते हैं जोडने की बात करते हैं वो नफरत फलाते हैं देश को तोडने का काम करते हैं भाई और बेनों ये जो चुनाओ है लडाई इसके हो रही है ये देखिए जो भी हिंदुस्तान के गरीब लोगों को मिला है इस किताब ने दिया है और ये आपका सम्विदान है ये हिंदुस्तान के हर नागरिक का सम्विदान है और ये आपकी रक्षा गरता है इस सम्विदान को अम्बेटकर जी के सम्विदान को गांदी जी के सम्विदान को आपके सम्विदान को BJP और RSS के लोग खतम करने में लगे हुए लगा ही इस बात की है भाईयों और बेनों अगर ये सम्विदान चला गया तो आपके पास गरीबों के पास कुछ नहीं बचेगा आपकी जमीन आपका धर्न आपका पानी सारे के सारे गायब हो जाएंगे चुने हुए 20-25 लोगों के हाथ में चले जाएंगे तो कॉंग्रेस पार्टी हर चुनाओं में नैशनल लेवल के चुनाओं में हरियाना के चुनाओं में विचारधारा की लड़ाई लड़ती है एक तरफ कॉंस्टिटूशन को खतम करने वाली विचारधारा दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा समविधान की विचारधारा ये लड़ाई है अब हरियाना के बारे में तोड़ा सा बोलना चाहता हूँ कुछ दिन पहले मैं अमरीका गया अमरीका में हरियाना के युवा मुझसे मिले पहले उन्होंने मेसेज दिया राहूल जी आप अमरीका आए हो हम आपसे मिलना चाहते है मैंने का क्यों मिलना चाहते हो कहते हैं राहुल जी हम आपको अपनी समस्या के बारे में बताना चाहते हैं हर्याना के लोग डैलस में मुझे अपनी समस्या के बारे में बताना चाहते हैं तो मैंने खाँ ठीक है मिलते हैं डैलस में मैं 20-25 हर्याना के युवाओं से मिला और उन्हें ने मुझे बताया राहुल जी हम भाग कर हर्याना से भाग कर अमरीका आए है आप क्यों गए? क्योंकि हर्याना में हमें रोजगार नहीं मिल सकता है हर्याना में महंगाई की इतनी चोट है बेरोजगारी इतनी है कि हमारा भविश्य हर्याना में नहीं बन सकता इसलिए हम अमरीका आए हैं आप अमरीका कैसे गए पचास लाक रुपे करजा लेकर खेत बेचकर हम अमरीका आए हैं कैसे आए पूरी दुनिया घूम कर गए पहले हम इस्तानबुल गए फिर कजाकिस्तान गए फिर साउथ अमेरिका गए एक्वाडॉर गए अलग-अलग देशों में गए और अंत में पैनमा के जंगलों से निकल कर हम अमरीका गए रास्ते में हमने अपने मित्रों को मरते हुए डूपते हुए देखा माफियाओं हमें लूटा हर्याना की सरकार ने बीजेपी इन की सरकार ने हर्याना को खतम कर दिया है राहूल जी यह सचाइए आपको अगर हर्याना में रोजगार चाहिए तो नहीं मिल सकता है हर्याना के युवाओं को सिरफ अमरीका में आज रोजगार मिल सकता है हर्याना में नहीं मिल सकता बड़ी बड़ी बाते होती है नरेंद्र मोदी जी विकास की बात करेंगे इधर उधर की बात करेंगे मगर अपने भाशनों में नरेंद्र मोदी ये नहीं समझा सकते कि हरियाना बेरोजगारी की लिस्ट में पहले नमबर पर उन्होंने कैसे पहुँचाया क्यूं पहुँचाया ये आपको कभी नहीं बताएंगे भाईयों और बैनों ये नरेंद्र मोदी जी की देन है नरेंद्र मोदी जी अरब पतियोंगी सरकार चलाते है बीस पच्चिस लोगों का उन्होंने सोला लाख करोर रुपिया कर्जा माफ किया है मैं आप से पूछना चाहता हूँ हरियाना के किसानों का कितना कर्जा माफ किया नरेंद्र मोदी न मजदूरों का कितना कर्जा माफ किया गरीबों का कितना कर्जा माफ किया नए किसानों के लिए तीन कानून लाए जमीन चीन लेते हैं हम जमीन अधिकरन बिल लाए उसको रद किया आपका जो है वो चीन जाते हैं और पूरा का पूरा फाइदा 15-20 अरब पतियों को देते है अमरीका में युवाव ने मुझे बताया राउंची जब आप वापस जाएंगे आप हमारे परिवारों से मिलिए जाके हमारे परिवारों को बताईए कि हर्याना में हमारा फ्यूचर नहीं है मगर अमरीका में हम सही है हम सलामत है आप जाके उनसे मिलिए क्योंकि जब हम उनसे कहते है कि हम ठीक है तो हमारे परिवार के लोग मानते नहीं सुबह सुबह में करनाल गया उन्हीं युवाव के परिवानों से मिला उन्हें कहा कि उन्होंने मुझे कहा है कि मैं आपको मिलकर कहूँ कि वो अमरीका में ठीक है परिवारों ने मुझे बताया राहूल जी वो आपको बता रहे हैं कि वो ठीक है मगर सच्चाई है कि वो हमसे दस साल के लिए नहीं मिल पाएंगे क्योंकि अगर वो अमरीका से निकले तो अमरीका वापिस नहीं जा पाएंगे राहु जी सच्चा ही है कि जब यहां किसी के मृत्यू होती है तो वो हिवा अंतिम संस्कार करने नहीं आ पाते है और जब यह बात चल रही थी एक बच्चा देव नाम का बच्चा चीकता हुआ कंप्यूटर के फास जाता है वीडियो कॉल चल रही थी एक तरफ उनके पिता एक तरफ उनके परिवार चीकता हुआ कहता है पापा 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 वापिस आओ पापा उसको देखता है मुश्कुर आता है दिल में दुख आखों में आशु छुपे हुए और पिता अपने बेटे से जूट बोलता है बेटा आ जाओंगा जल्ती आ जाओंगा ऐसा हर्याना हमें नहीं चाहिए ये बेरोजगारी का महंगाई का हर्याना हमें नहीं चाहिए हमें विकास का हर्याना चाहिए प्रगति का हर्याना चाहिए और देव जैसे जो हर्याना हुए लाकों बच्चे हैं उनकी आँकों में हमें आसु नहीं चाहिए उनके चेहरे पह में मुस्कान चाहिए ये हर्याना हम चाहते हैं तो हो क्या रहा है भाईयों बेहनों आपका धन आपके जेबों में से निकाला जा रहा है पेट्रोल के दाम बढ़ते है गैस सिलिंडर के दाम बढ़ते है शिक्षा प्राइविटाइज हो गई है उसमें आप लागों रुपए देते हो स्वास के लिए आपको अपरेशन की जरूरत पड़ती है आपको लागों रुपए देने पड़ते है जितनी GST आप देते हो उतनी ही GST अंबानी देता है अदानी देता है ये हिंदुस्तान की सचाई है गरीब लोगों के जेब में से पैसा निकलता है अमीर लोगों के जेब में जाता है और आपके जेब में पैसा नहीं आता है इसलिए हर्याना की सरकार शुरुआच से ही गरीबों के जेब में पैसा डालने का काम शुरू करेगी पहला काम जैसे हमारी सरकार बनेगी महिला शक्ती योजना 2000 रुपे हर महीने हर्याना की महिलाओं के बैंक अकाउंट में खटा-कट, खटा-कट, खटा-कट अंदर आज आप बारासो रुपे का गैस सिलिंडर करीते हो हर्याना की सरकार बनेगी पाथसो रुपे का गैस सिलिंडर होगा 700 रुपए खटा खट खटा खट जेब के अंदर समाजिक सुरक्षा योजना जो आपकी पुरानी पेंशन की स्कीम होती थी उसको हम फिर से लागू करेंगे OPS हम आपको वापिस देंगे और 6000 रुपए पेंशन का बुजुर्गों के लिए विद्वाओं के लिए और डिसेबल लोगों के लिए 6000 रुपए हर महीना आपके बैंक अकाउंट में डालेगे युवाओं को हर्याना सरकार में जो 2 लाख रोजगार नरेंद्र मोदी और हर्याना की सरकार ने खाली रखके हैं उनको हम भर के आपको देने जा रहे हैं और ये 2 लाख रोजगार जो मिलेंगे ये हर्याना के 36 बरादरियों को मिलेंगे हर जात को हर धर्म को ये रोजगार हम देंगे नियाय के साथ समानता के साथ ये रोजगार दिये जाएंगे किसान को ग्यारंटी करके हम MSP देंगे और जैसे ही आपको नुकसान होता है वैसे ही आपको बैंक में बीमा का पैसा एकदम दिया जाएगा गरीबों को 100 गर्स के प्लोट और साड़े 3 लाख रोपे दो बेडरूम के घर के लिए बैंक अकाउंट में दिया जाएगा 300 उनिट फ्री बिजली और 25 लाख रोपे हेल्थ इंशॉरंस जैसे हमने राजिस्तान में किया जो आप जानते हो या राजिस्तान में मारी जो योजना थी आप कोई भी ओपरेशन दिल का किडनी का पेट का जो भी कैंसर हुए उसका उपरेशन आप करवाना चाहो तो 25 लाख रुपे तक का उपरेशन आपको हस्पटालों में मिलेगा तो ये कॉंग्रेस पार्टी करने जा रही है भाई और बहनों सबसे जरूरी बात भाई चारा ये लोग जहां भी जाते है BJP के लोग RSS के लोग नफरत फिलाते है जहां भी जाते हैं हर प्रदेश में जाते हैं कहीं भाशा की बात करेंगे कहीं धर्म की बात करेंगे कहीं जात की बात करेंगे नफरत को मिटाना है भाई और मेहनों हिंदुस्तान नफरत का देश नहीं है नफरत का नहीं है, ये मोहपत की दुकान वाला देश है, नफरत के बाजार वाला देश नहीं है, और सबसे जरूरी बात, जो हमने की है, हर मिनित हम करते हैं, कि हम इन देश में नफरत को नहीं जीतने देंगे, इस देश में मोहपत जीतेगी, भाई चारा जीतेगा, एकता ज बैनो नफरत से देश कमजोर होता है नफरत से दुख फैलता है दर फैलता है महबत ही नफरत की काथ है महबत से भाईचारा फैलता है महबत से ही देश की प्रगती होती है भाई और बैनो आकरी तीन बात आपको कहना चाहता हूँ सबसे पहले लडाई Constitution की है समविधान की है न नफरत और मुहबत के बीच में लड़ाई है हम मुहबत फैलाते हैं वो नफरत फैलाते हैं हम इसकी रक्षा करते हैं समविधान की रक्षा करते हैं हम बेटकर जी की समविधान की रक्षा करते हैं वो इसे खतम करते हैं चोटी चोटी पार्टिया घूम रही है ये बीजेपी की A, B, C, D, E, F टीम्स है इनको आप समर्तन मत दीजिए कॉंग्रेस पार्टी को अपना वोट दीजिए और यहाँ बीजेपी की सरकार को हटाने का काम कीजिए आकरी बाद यहाँ हमारे किसान है किसानों को धान का पैसा नहीं दिया गया है जैसे हमारी सरकार बनेगी वैसे ही उसी दिन हर्याना के किसानों को धान का पैसा मिलना शुरू हो जाएगा और जल्दी से जल्दी हम ग्यारंटी MSP किसानों को देंगे अंत में फिर से दोराना चाहता हूँ हमारे जो टाइगर है कारे करता है महबत की दुकान वाले जो कारे करता है जो मुझे यहां दिख रहे है शेर और शेरनिया आप हमारी लड़ाई लड़ते हो आप लाटी खाते हो आप मार खाते हो मगर आप पीछे कभी नहीं अड़ते हो आप नफरत को मुहपत से काटते हो इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं मैं जानता हूं मैं जानता हूं क्योंकि मैंने भी इनकी गालियां खाई है मैंने भी इनकी हिंसा देखी है और जैसे आप नहीं डरते हो वैसे मैं नहीं डरता हूं आप मुझे शक्ति देते हो आप ये समझो कि कॉंग्रेस का जो कार्य करता है ये देखिए ये हमारा चिन है ये कॉंग्रेस पार्टी का चिन है इसका मतलब डरो मत अबे मुद्रा हम किसी से नहीं ड़ते है और आपकी शक्ती से मुझे शक्ती मिलती है जो आप महबबत देश में फैलाते हो उसी कारण मैं महबबत फैला पाता हूँ उसी कारण मैं खड़ा हो सकता हूँ तो मैं आपको दिल से दन्यवाद करता हूँ भाई और बहनों यहां पे आपकी सरकार बनने जा रही है कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनने जा रही है हरियाना ने निन्ने ले लिया है पता नहीं आपने देखा नहीं देखा पहले नरेंद्र मोदी 56 चाहती की बात करते थे अब नरेंद्र मोधी का चेहरा बिलकुल बदल गया है अब कॉंग्रेस पार्टी की लहर आ रही है अरियाना में तुफान आ रहा है और इसके बाद गरीमों की सरकार बनेगी किसानों की सरकार बनेगी नफरत की नहीं महपत की सरकार बनेगी और कोने कोने में मुहपत की दुकान खुलेगी दन्यवाद नमस्कार जैर